हेलो गाइस, क्या हाल चाल? आशा करता हूँ बहुत ही अच्छा होगा। PWNSAT दिया क्या? अरे दिया होगा आप लोगों ने, इसलिए आप लोग इस वीडियो पे आए हो क्योंकि आप लोगों को कुछ डाउट हुआ है। सो, इस वीडियो में हम PWNSAT के बहुत से डाउट्स के रिप्लाई करने वाले हैं जो कि मुझे मेरे लेटेस्ट वीडियोस पर कमेंट किए गए थे आप लोगों के द्वारा ही। ठीक है, PWNSAT में तीन लेवल होता है, level one, level two and interview level. अभी लेवल वन जिसने जिसने दे दिया है उसको level 2 के लिए सिलेक्ट किया जाता है और level 2 में अगर आपने अच्छा स्कोर किया है तो आपको interview के लिए सिलेक्ट किया जाता है। अभी इस वीडियो में हम लेवल 1 के बारे में बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे level 2 एंड interview के बारे में एंड प्लस फेलिसिटेशन सेरेमनी के बारे में। ठीक है, interview राउंड के मतलब interview राउंड में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं ये मैंने मेरे पिछले वीडियो में बता दिया है, तो आप वो जाकर देख लो, आपको पता लग जाएगा कि interview राउंड में किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, आप मेरे चैनल पे विजिट करके वो वीडियो देख सकते हो और अगर पॉसिबल होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। ठीक है, अभी आते हैं जो मेन मेन डाउट्स थे, कमेंट्स थे जो कि PWNSAT के ऊपर आए हैं, उसके रिप्लाई करते हैं। सो, पहला कमेंट है PWNSAT देने से किसको क्या मिलेगा। सो, अगर आपने PWNSAT level 1 दिया है और उधर आप अगर आपको अच्छा स्कॉलरशिप मिला है, जैसे 90%, 60% ऐसा स्कॉलरशिप मिला है, तो वो आप आपके नेक्स्ट ईयर नीट हो या जेई हो उसके प्रिपरेशन में ऑफलाइन अगर एडमिशन लेना चाहते हो तो उसको यूज़ कर सकते हो। आ, वो, और वो स्कॉलरशिप ओनली ट्यूशन फीस पर ही अप्लाई होगा। ठीक है, मान लो आपको नाइन हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिला, ठीक है, और आप चाहते हो कि आप नीट के लिए अगले साल एडमिशन लोगे फिजिक्स वाला में, विद्यापीठ में, ठीक है, या पाठशाला में, तो आप लोग क्या कर सकते हो, मान लो आपका फीस है वन थाउजेंड, एक लाख और उसमें से पच-, फिफ्टी थाउजेंड ट्यूशन फीस है, तो आपका अ, अगर हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप है तो फिफ्टी थाउजेंड ट्यूशन फीस माफ़ हो जाएगा और बाकी फिफ्टी थाउजेंड ओनली पे करना पड़ेगा। अगर आपने लेवल 1 में टॉप 1% परफॉर्मर्स में आ गए तो आपको level 2 देने का मौका मिलेगा और level 2 में भी आपको स्कॉलरशिप दिया जाएगा। अगर आपने लेवल 1 में मान लो इतना अच्छा नहीं किया लेकिन level 2 में बहुत अच्छा किया, तब आपको क्या किया जाएगा, आपका लेवल 1 में जो स्कॉलरशिप था उससे भी ज़्यादा अच्छा स्कॉलरशिप दिया जाएगा। मान लो आपने लेवल 1 में 70% स्कॉलरशिप गेन किया और आपने level 2 में बहुत अच्छा स्कोर किया, इसलिए आपको level 2 में हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिला, तो आप क्या कर सकते हो, वो सेवेंटी परसेंट स्कॉलरशिप तो रह गई, उसको ना लेके आप क्या कर सकते हो, level 2 का जो हंड्रेड परसेंट वाला स्कॉलरशिप है वो ले सकते हो। ठीक है, अभी लेवल 1 भी ख़त्म, level 2 भी ख़त्म, लेवल 3 के बारे में बात करते हैं जो कि interview राउंड है। अभी interview राउंड वही दे सकते हैं जो level 2 में अच्छे स्कोर की है, आ, उनको व्हाट्सएप में एक मैसेज आएगा कि आप इस लिंक पे क्लिक करके interview दीजिए इतनी तारीख को। ठीक है, उसको वो फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, फिर उतने जितने तारीख को बोला जाएगा उतने तारीख को जूम ऐप पर फिजिक्स वाला के द्वारा आपको interview लिया जाएगा। अगर interview में आप सिलेक्ट हुए तो आपको क्या किया जाएगा, फिर से स्कॉलरशिप दिया जाएगा। ठीक है, और ये स्कॉलरशिप आपके पूरे फीस पर अप्लाई होगा। मान लीजिए आपका 1 लाख, आ, फीस है पूरे 1 साल का, फिर आपको 100% स्कॉलरशिप मिला तो आपको क्या करेगा, एक भी रुपया नहीं देना पड़ेगा, आपको फ्री में ही एडमिशन करवा देंगे। ठीक है, क्योंकि interview का जो, आ, स्कॉलरशिप है वो पूरे पूरे फीस पर अप्लाई होता है, ट्यूशन फीस पर भी, इंफ्रास्ट्रक्चर फीस पर भी, मतलब पूरे फीस पर। ओके, interview में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो जानना है तो मेरे लेटेस्ट वीडियो जाकर देखो, चैनल में दिया हुआ है। अभी बात करते हैं PWNSAT felicitation ceremony के बारे में। ये PWNSAT felicitation ceremony क्या है? ये एक सेरेमनी है जिसमें पी डब्ल्यू, जो PWNSAT में अच्छा स्कोर, स्कोर किया है या अच्छा स्कॉलरशिप मिला है जिन बच्चों को, उन बच्चों को बुलाते हैं और फेलिसिटेट करते हैं। ठीक है, इस सेरेमनी में क्या होता है, जिन बच्चों को 100% स्कॉलरशिप मिला है, no matter level 1 and level 2, आ, उन लोगों को गोल्ड मेडल दिया जाता है और एक चॉकलेट दिया जाता है। विद्यापीठ वाइज ये चॉकलेट अलग-अलग हो सकता है, आ, कहीं पर डेयरी मिल्क दिया जा सकता है, कहीं पर, आ, कुछ और। ठीक है, और जो 90% स्कॉलरशिप स्कोर किया है level 1 and level 2 किसी भी एक एग्जाम में, उनको क्या दिया जाता है, उनको दिया जाता है गोल्ड मेडल एंड सर्टिफिकेट। ठीक है, उनको चॉकलेट नहीं दिया जाता है। जो 75% या 70% स्कॉलरशिप स्कोर किया है उनको दिया जाता है सिल्वर मेडल, एंड जिसने, जिसने 60% या उससे ऊपर स्कोर किया है उसको क्या दिया जाता है, उसको दिया जाता है bronze medal and certificate. Okay, so आशा करता हूँ आप लोगों को क्लियर हो गया कि PWNSAT ceremony में क्या-क्या दिया जाता है। अभी मुझे, मुझसे किसी ने पूछा था कि सेरेमनी मैसेज आया है और मुझे 85% स्कॉलरशिप मिला है तो मुझे जाना चाहिए। तो मैं उन लोगों से एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपका स्कॉलरशिप 60% से ऊपर है तो आपको PWNSAT ceremony में जाना चाहिए, नो मैटर वो स्कॉलरशिप लेवल 1 में आया है level 2 में। अगर आपको मैसेज आया है सेरेमनी का तो आपको जाना चाहिए।
अगर आपने अच्छा स्कोर किया है PWNSAT में 90% स्कॉलरशिप है या 60% से ऊपर है, फिर भी आपको सेरेमनी का मैसेज नहीं आया है, तो मैं आपको बोलना चाहूँगा कि आप एक बार फिजिक्स वाला में कॉल करके देख लीजिए हेल्प सेंटर में और पता कर लीजिए क्यों नहीं आया, वही बेहतर होगा आप लोगों का लो, लोगों के लिए अगर आप लोग PWNSAT फेलिसिटेशन सेरेमनी में जाना चाहते हो। ठीक है, अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि कैश रिवार्ड किस किस को मिलेगा। सो, मैं बताना पसंद करूंगा कि जिन लोगों की रैंक उनकी क्लास में PWNSAT के अंदर टॉप 50 में आया है पूरे इंडिया में, उन लोगों को कैश रिवार्ड मिलेगा डिपेंडिंग अपॉन their rank. अगर उनकी रैंक 1 आया है तो उनको 1 लाख या 1 लाख से ज़्यादा कैश रिवार्ड मिलेगा, और अगर किसी किसी के रैंक, अ, 50 या 40 आया है तो उनको 20,000 या 30,000 कैश रिवार्ड मिलेगा। ठीक है, कोई कोई, अ, यूट्यूब पर अफवाह फैला रहा है कि 2 करोड़ कैश रिवार्ड मिलेगा एक को ही, तो वो एकदम ही गलत है। अगर आपको, अ, आपका रैंक 1 आया है तो आपको 1 लाख या 1 लाख से थोड़ा ज़्यादा इसको, अ, कैश रिवार्ड मिल सकता है। ठीक है, और, अ, सारे क्लास के टॉप 50 को मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन था इंटरव्यू ऑनलाइन होता है या ऑफलाइन। सो इंटरव्यू ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है। अगर आप इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए हो तो आपको व्हाट्सएप पे लिंक आएगा इंटरव्यू देने के लिए, और उधर ही ऑप्शन रहेगा ऑनलाइन या ऑफलाइन। अगर ऑनलाइन देना चाहते हो तो ऑनलाइन क्लिक कर देना, आ, तो आपका इंटरव्यू ऑनलाइन होगा। ठीक है, आपने जो डेट सिलेक्ट किया होगा, आ, उसी तारीख को आपको ऑनलाइन इंटरव्यू होगा और उसी तारीख को आपको इंटरव्यू का लिंक व्हाट्सएप पे शेयर कर दिया जाएगा और आपको फ़ोन करके भी इन्फॉर्म किया जाएगा कि आज आपका इंटरव्यू है, आप दे दीजिए। Okay, next and very demanded question है कि इंटरव्यू का result kab आएगा भैया। सो, मैं बताना चाहूँगा कि इंटरव्यू का result आ गया है और बहुत से लोगों को मिल भी गया है। अगर आपको नहीं मिला तो आप 2 दिन वेट करो, आपको कॉल आएगा, क्योंकि इंटरव्यू का result या तो आपको व्हाट्सएप मैसेज पे दिखाया जाएगा, नहीं तो आपको कॉल करके बताया जाएगा। मुझे तो मिल गया है मेरा इंटरव्यू का result, आपको भी मिल जाएगा अगर आपका अच्छा हुआ है तो। अब बुरा हुआ है तो भी आपको शायद से दे दिया जाएगा व्हाट्सएप पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है can I attend felicitation ceremony if I not take admission in Physics Wallah? So इसका आंसर है यस, आप अटेंड कर सकते हो फेलिसिटेशन सेरेमनी। अगर आपको एडमिशन ना भी लेना है फिजिक्स वाला में नेक्स्ट ईयर तो भी आप अटेंड कर सकते हो। ओके।
सो, यही था आज का वीडियो। और अगर फिर भी आपको कुछ डाउट है, फिर भी आपको कुछ पूछना है PWNSAT के रिलेटेड, तो आप पूछ सकते हो मेरे इस वीडियो के कमेंट के नीचे। और PWNSAT के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस पहले भी अपलोड करके रखे हैं, चैनल में जाकर देख सकते हो, नहीं तो मैं हो सके तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूँगा, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, stay tune, stay loving, bye bye.